Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ shrug में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में। इसे आप कैप में, मफलर में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है, ये देखिए, और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस design को बनाने के लिए जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो फोर के मल्टीपल से होंगे, प्लस फोर फंदे एक्स्ट्रा होंगे। और ये जो design है टोटल फोर रॉ का design है।
And friends, if you want to learn this pattern in English language, then please subscribe my another English channel and link is in description box. Please go on and click on the channel and don't forget to like, share and subscribe my another channel for more videos. So let's start.
ये देखिए यहाँ पर मैंने ट्वेंटी फंदे लिए हैं, सिक्सटीन फंदे फोर के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस फोर फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, टू फंदे साइड में design को इक्वल करने के लिए और टू फंदे स्टिच के होंगे। और बेस देने के लिए टू रॉ उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है। और ये देखिए यहाँ से हम पहले दो फाउंडेशन रॉ बनाएंगे जो कि आपने सिर्फ एक ही बार बनानी है, दोबारा रिपीट नहीं करेंगे। तो देखिए first foundation row right side S stitch back loop से सीधा बुनेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए और दो फंदे सीधे बनाए। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, लास्ट में दो फंदे उल्टे बना लेंगे, वन टू और ऐसे सीधा बना लेंगे। फर्स्ट फाउंडेशन रॉ कंप्लीट हो गई है। Second foundation row wrong side. अब देखिए इस रॉ में जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे। दो फंदे सीधे बना लेंगे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, लास्ट में तीन फंदे, दो फंदे सीधे, वन टू, स्टिच स्लिप करेंगे। ये देखिए हमारी दो फाउंडेशन रॉ कंप्लीट हो गई है। अब इस रॉ से हम हमारा मेन पैटर्न स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। First row right side, A stitch back loop से सीधा बुनेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे बना लेंगे, वन टू, धागा पीछे। अब देखिए यहाँ पर दो सीधे फंदे हैं, इसके पहले हम सेकंड होल में से एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे। देखिए यहाँ से वन टू, यहाँ से हम एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाएंगे, फिर दो फंदे सीधे बना लेंगे, वन टू, फिर से एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाएंगे दो फंदों के बाद सेकंड होल में से वन टू, यहाँ से एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाया, फिर हमने दो फंदे ये देखिए सीधे बुने, फिर एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाया है। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार-बार हम रिपीट करेंगे। तो देखिए धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, एक एक्स्ट्रा लूज फंदा सेकंड होल में से बनाएंगे, वन टू, यहाँ से एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से सेकंड होल में से एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाएंगे, वन टू, यहाँ से एक लूज फंदा बना लेंगे। फिर से धागा आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे सेकंड होल में से, वन टू, फिर दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे सेकंड होल में से, वन टू, फिर से एक बार और पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे सेकंड होल में से, वन टू, यहाँ से एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे सेकंड होल में से। अब लास्ट के तीन फंदे हैं, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एस सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है। अब देखिए सेकंड रॉ है रॉन्ग साइड, एस स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे सीधे, वन टू, धागा आगे करेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, एक फंदा स्लिप किया, दो फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप किया। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, one two, S stitch purl wise slip करेंगे। सेकंड रॉ कंप्लीट हो गई है। थर्ड रॉ है राइट साइड। अब देखिए एस स्टिच बैक लूप से सीधा बुनेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे। अब ये देखिए फोर फंदे हैं, फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे दो बार सीधा बुनते हुए। ये देखिए एक बार फोर फंदे बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अभी इसको स्लिप नहीं करना है। अब आगे की साइड से फिर से इन्हीं फोर फंदों को एक फंदा बनाएंगे सीधा बुनते हुए आगे की साइड से। ये देखिए अब इसको स्लिप करेंगे। ये देखिए फिर से हमारे पास यहाँ पर दो फंदे हो गए हैं। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, वन टू, और फोर फंदों को दो बार बुना है और दो फंदे सीधे बुने हैं। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, पर knit four together two time. ये देखिए एक बार बैक लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब फ्रंट लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर से धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, दो बार फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। एक बार बैक लूप से सीधा बुनेंगे फोर फंदों का एक फंदा बुनते हुए। अब आगे की साइड से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे सीधा बुनते हुए।
फिर से धागा आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे बैक लूप से बुनते हुए। अब आगे की साइड से फिर से इन्हीं फोर फंदों को बुनेंगे। ये देखिए लास्ट के तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, वन टू, स्टिच सीधा बना लेंगे। ये देखिए थर्ड रॉ कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रॉ है रॉन्ग साइड। इस रॉ में जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बना लेंगे। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, लास्ट के तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, one two, S stitch purl wise slip करेंगे। ये देखिए फोर रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। First row right side, S stitch back loop से सीधा बुनेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू। अब सेकंड होल में से एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे। ये देखिए वन टू, यहाँ से एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से सेकंड होल में से एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाएंगे, वन टू, यहाँ से एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बना लेंगे सेकंड होल में से, वन टू, यहाँ से दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बना लेंगे सेकंड होल में से, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाएंगे सेकंड होल में से, फिर दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बना लेंगे, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बनाएंगे सेकंड होल में से, दो फंदे सीधे, वन टू, फिर से एक एक्स्ट्रा लूज फंदा बना लेंगे सेकंड होल में से। लास्ट के तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, वन टू, एस टी सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है। सेकंड रॉ है रॉन्ग साइड, एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर से ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, धागा आगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एक फंदा स्लिप करेंगे, लास्ट में दो फंदे सीधे, वन टू, एस टी स्लिप करेंगे। Third row right side, S stitch back loop से सीधा बुनेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे बैक लूप से सीधा बुनते हुए, और फ्रंट लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे सीधा बुनते हुए। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे बैक लूप से, पहले इसे फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर फ्रंट लूप से फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे। धागा आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, धागा पीछे, फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे बैक लूप से, फिर इन्हीं फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे फ्रंट लूप से। धागा आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे बैक लूप से, फिर इन्हीं फोर फंदों का एक फंदा बनाएंगे फ्रंट लूप से। लास्ट में तीन फंदे, दो फंदे उल्टे, वन टू, एस टी सीधा बना लेंगे। थर्ड रॉ कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रॉ रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे। दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे और लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, वन टू एज स्लिप करेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू फोर और रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.